नमस्कार दोस्तों, स्वागत आप सभी का GK mahatmaji में। दोस्तों आज हम कवर करेंगे विषाणुओं द्वारा होने वाले रोग। एक ट्रिक से हम ये कवर करेंगे, बिल्कुल इजीली आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। अगर आपका ये चैप्टर कंप्लीट है तो आप वीडियो छोड़ सकते हैं, अगर आपको कोई भी डाउट है तो बने रहिए GK mahatmaji के साथ और कीजिए अपने सभी डाउट दूर। देखिए सबसे पहले तो हम देख लेते हैं कि विषाणुओं द्वारा कौन-कौन से रोग होते हैं। गलसुआ, ट्रैकोमा, खसरा, एड्स, फ्लू या फिर हम इसे कह सकते हैं इन्फ्लुएंजा, रेबीज, हर्पीस, चेचक, पोलियो, छोटी माता, डेंगू बुखार, मेनिंजाइटिस, हेपेटाइटिस। तो दोस्तों ये सभी रोग होते हैं विषाणुओं द्वारा यानी कि Virus द्वारा। अब इन्हें हम याद करेंगे ट्रिक से। अब देखिए सबसे पहले है विषाणु। विषाणु को रिलेट करते हैं, आगे आता है विष, विषाणु से बन जाएगा विष। अब विष से देखना पांच छह रोग जो है वो कवर हो जाएंगे इजीली। अब मान लीजिए किसी बंदे ने विष पी लिया या गलती से उसकी बॉडी में विष चला गया, तो सबसे पहले क्या होगा, गलसुआ यानी कि उसका गला सूज जाएगा। अब बंदे की बॉडी में विष चला गया तो उसका सबसे पहले गलसुआ यानी कि गला सूज जाएगा उसका। नेक्स्ट है ट्रैकोमा, और चांस है कि वो कोमा में चला जाए। ट्रैकोमा लास्ट में आ रहा है कोमा। अब विष चला गया बॉडी में, गला सूज जाएगा और चांस बनते हैं पूरे कि वो कोमा में भी चला जाए, ट्रैकोमा यानी कि कोमा। नेक्स्ट खसरा, खसरा यानी कि खतरा, और उसकी जान को खतरा भी है भाई, गला भी सूज जाएगा, कोमा में भी चला जाएगा और खसरा यानी कि उसकी जान को खतरा भी बना रहेगा। ये तीनों हो गए हैं क्लियर। देखिए एक बार फिर से देख लेते हैं इन तीनों को। देखिए विष अगर बॉडी में चला गया तो गलसुआ गला सूज जाएगा, ट्रैकोमा बंदा कोमा में भी जा सकता है, खसरा यानी कि उसकी जान को खतरा भी है। नेक्स्ट एड्स। अब देखिए आपको पता ही है एड्स ऐसी बीमारी है जो धीरे धीरे ही सही लेकिन बंदे को खत्म कर देती है। तो वो भी एक विष की तरह है, जहर की तरह है, और हम इसे रिलेट कर रहे हैं विषाणुओं से, विष से। तो एड्स क्या है, चाहे वो धीमा ही जहर हो लेकिन वो भी आदमी को खत्म कर देती है, तो वो भी एक प्रकार का विष हो गया यानी कि विषाणु। तो एड्स जो है वो होता है विषाणुओं से, याद रखिए। अब देखिए नेक्स्ट है फ्लू, या फिर हम इसे कह सकते हैं इन्फ्लुएंजा। अब दोनों में ही फ्लू आ रहा है, स्टार्टिंग में भी फ्लू है और इसके बीच में भी फ्लू है, तो ये बन जाएगा फल। फ्लू को हम रिलेट कर रहे हैं फल से, और फल के अंदर क्या होते हैं, रेबीज, बीज आ रहा है। फल के अंदर जो होते हैं वो बीज होते हैं, और वो बीज कैसे हो सकते हैं, विषैले विषाणु, विषैले बीज भी हो सकते हैं वो। तो हमें फल के हर पीस, हमें फल के हर एक पीस को देखकर खाना चाहिए। एक बार फिर से देख लीजिए, फ्लू यानी कि फल, और फल में क्या होते हैं, रेबीज यानी कि बीज होते हैं, और वो बीज कैसे हो सकते हैं, विषाणु यानी कि विषैले हो सकते हैं। तो हमें फल के हर पीस, हर पीस को देखकर खाना चाहिए, कहीं उसमें बीज तो नहीं है। दोस्तों थोड़ा टफ चैप्टर जरूर है, लेकिन इससे इजी ट्रिक आपको नहीं मिलेगी। आप एक बार इसको माइंड में बैठा लेंगे तो आप जिंदगी भर नहीं भूलेंगे। एग्जाम में कहीं ना कहीं ये आपको याद आ ही जाएगा और आप सही करेंगे क्वेश्चन को। अब नेक्स्ट है चेचक। चेचक यानी कि चाचा, पोलियो। पोलियो चाचा रोटी पोलियो। क्या पोलियो? कह रहा है कि चाचा रोटी पोलियो। छोटी माता को डेंगू बुखार, छोटी माता डेंगू बुखार, यानी कि चाचा रोटी पोलियो, छोटी माता को डेंगू बुखार है। अब चाचा जी कहते हैं, देखिए आगे है मेनिंजाइटिस, मेनिन, मैं नी, मेनिन में आ रहा है मैं नी। चाचा जी कहते हैं मैं नहीं भाई, मैं नहीं पोता रोटी। नेक्स्ट हिपेटाइटिस, मैं नहीं पाऊंगा भाई, मेरा जो है ही पेट, ही पेट, मेरा भी पेट टाइट है। क्यों? क्योंकि मैं तो खाना खा चुका हूं, तो मैं नहीं पाऊंगा रोटी। अब देखिए एक बार इसको फिर से देख लेते हैं। चेचक यानी कि चाचा जी, पोलियो, क्या पोलियो? रोटी पोलियो। क्यों? क्योंकि छोटी माता को डेंगू बुखार हुआ है। चाचा जी रोटी पोलियो, छोटी माता को डेंगू बुखार हुआ है। तो चाचा जी कहते हैं मेनिजाइटिस, मैं नहीं भाई, मैं नहीं पोता। क्यों? हेपेटाइटिस, क्योंकि मेरा तो है पेट टाइट, यानी कि मैं तो खाना खा चुका हूँ, मेरा तो पेट बिल्कुल टाइट है, जगह ही नहीं है रोटियों की, इसलिए मैं नहीं पाऊंगा। दोस्तों हमने इजी से इजी ट्रिक बनाने की कोशिश की है, थोड़ी फनी जरूर है ट्रिक, बट बहुत ही काम की है। आप इसे एक दो बार अच्छे से देख लीजिए, ये आपके बिल्कुल बढ़िया से समझ में आ जाएगा और आप एग्जाम में अगर यहाँ से क्वेश्चन बनेंगे तो 101% उन्हें सॉल्व करेंगे। तो दोस्तों मिलते हैं जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में बैक्टीरिया के साथ ट्रिक लेकर। और इस वीडियो के बारे में आपका कोई भी सुझाव, कोई भी विचार तो प्लीज कमेंट्स कीजिएगा और एक लाइक तो बनता है बॉस। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।